आदिवासी विकास में गैर सरकारी संगठनों की भूमिका। गैर सरकारी संगठन एनजीओ कानूनी रूप से गठित संगठन है जो सरकार से स्वतंत्र रूप से संचालित होते हैं और आमतौर पर गैर राज्य, गैर लाभकारी उन्मुख समूह जो सार्वजनिक हित के उद्देश्यों का पीछा करते हैं। माना जाता है गैर सरकारी संगठनों का प्राथमिक उद्देश्य सामाजिक न्याय, विकास और मानव अधिकार प्रदान करना है। गैर सरकारी संगठनों को आमतौर पर पूरी तरह आंशिक रूप से सरकारों द्वारा वित्त पोषित किया जाता है और वे सरकारी प्रतिनिधियों को संगठन में सदस्यता से बाहर करके अपनी गैर सरकारी स्थिति बनाए रखते हैं। यह माना गया है कि केवल सरकारी प्रयासों से अनुसूचित जातियों के विकास का कार्य प्राप्त नहीं किया जा सकता है। अपनी स्थानीय जड़ों और सेवा की भावना के साथ स्वैच्छिक या गैर सरकारी संगठनों की भूमिका तेज़ी से महत्वपूर्ण हो गई है। ब्रिटिश काल एनजीओ ईसाई मिशनरियों के विकास के लिए जिम्मेदार विभिन्न एजेंसियों में शायद सबसे पुराने हैं। हालाँकि वे मुख्य रूप से प्रचार में उत्सुक है। लोगों के लिए स्कूल, औषधालय, अस्पताल खोलने जैसी कल्याणकारी योजनाएँ शुरू की गई। उनकी स्वैच्छिक सेवाओं की तीव्रता का पता असम, उड़ीसा, बिहार और मध्य प्रदेश के आदिवासी क्षेत्रों में लगाया जा सकता है। गांधीवादी मूल्यों से प्रेरित होकर 1940 में रांची में पहली बार एक सेवा केंद्र की स्थापना की गई। इसने कार्यक्रमों की दो श्रेणियाँ बनाई, पहली आदिवासी शिक्षा पर योजनाओं को लागू करने के लिए और दूसरी खाद्य उत्पादन, कुटीर उद्योग, शराब के खिलाफ धर्म युद्ध और आयुर्वेदिक दवाओं के वितरण और ग्राम पंचायत और सहकारी समिति बनाने की योजना को प्रोत्साहित करने के लिए इसी तर्ज पर शुरू किए गए संगठनों में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में भारतीय आदिम जाति सेवक संघ और नागालैंड गांधी आश्रम उल्लेखनीय है, जबकि पूर्व में आदिवासी समस्याओं को प्रकाशित करने पर ध्यान केंद्रित किया। बाद में एक स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना की। आज़ादी के बाद सुशासन के युग में गैर सरकारी संगठन अधिक सक्रिय भूमिका निभा रहे हैं। सरकार की विफलता गैर सरकारी संगठनों को काम करने और अपने आदिवासी भाइयों की मदद करने के लिए एक उपजाऊ ज़मीन देती है। अधिकारों का संरक्षण। आदिवासी अधिकारों को ग्रीन पीस एक ऐसा संगठन है, यह देखकर वे एक सुरक्षात्मक भूमिका निभा रहे हैं। आदिवासी अधिकारों और संस्कृति की रक्षा के लिए ग्राम सभा को सशक्त बनाने के लिए पैसा अधिनियम का कार्यान्वयन, वन और वन उपज पर आदिवासियों के लिए व्यक्तिगत और सामुदायिक अधिकार सुनिश्चित करने के लिए वन अधिकार अधिनियम 2006 का कार्यान्वयन, भूमि के मुद्दों पर लड़ना, भूमि अधिकारों की बहाली और अन्याय के खिलाफ लड़ाई। उदाहरण के लिए डोंगरिया कोंड की नियमगिरी पहाड़ियों में भूमि के लिए लड़ाई। शिक्षा, उन्होंने आदिवासी बच्चों को शिक्षा के लिए मुफ़्त में रहने और रहने की सुविधा प्रदान करने में मदद की है। विभिन्न गैर सरकारी संगठनों जैसे कोठारी संस्थान द्वारा कंप्यूटर केंद्र भी स्थापित किए जा रहे थे।
ये संस्थाएँ जनजातियों के सामाजिक, आर्थिक विकास के लिए अपनी ऊर्जा को विकास के उपयोगी चैनलों में लाने के लिए निर्देशित कर रही है। स्वास्थ्य और चिकित्सा। गैर सरकारी संगठनों ने जनजातीय स्वास्थ्य के विकास और उनकी स्वदेशी ज्ञान आधार के संरक्षण में सकारात्मक योगदान दिया है, जिसे या तो अनदेखा किया जाता है या उसका शोषण किया जाता है। आदिवासियों को वनस्पतियों और जीवों, चिकित्सा महत्व के साथ उपयुक्त पौधों की प्रजातियों, उनके स्थान, उपयोग किए जाने वाले भागों, संग्रह का समय, तैयारी और प्रशासन का गहरा ज्ञान है। नरवंश चिकित्सा का उनका ज्ञान उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। भोजन का प्रावधान, घातक बीमारियों के खिलाफ पोषण कार्यक्रम और टीकाकरण अभियान, पर्यावरण संरक्षण, आदिवासी आबादी के लिए सांस्कृतिक महत्व रखने वाले पवित्र उपवनों, जल निकायों आदि का संरक्षण, पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्रों में बांधों, सड़कों, उद्योगों के निर्माण के खिलाफ लड़ाई जो पारिस्थितिकी तंत्र को प्रभावित कर सकती है। आजीविका में वृद्धि, स्वरोजगार, हस्तशिल्प विकास आदि पर मार्गदर्शन द्वारा स्वरोजगार, कर्ज के जाल को दूर करने के लिए कई गैर सरकारी संगठनों ने स्वयं सहायता समूहों का गठन किया है, जो आदिवासियों से एकत्रित धन को इकट्ठा करते हैं और उन्हें कम ब्याज ऋण प्रदान करते हैं। आदिवासियों द्वारा एकत्रित लघु वनोपज और उनके द्वारा बनाए गए उत्पादों को बाजार पहुंच प्रदान करना, इससे काम की तलाश में शहरों की ओर पलायन को कम करने, जागरूकता पैदा करना, एनजीओ वन और उसके संसाधनों के संरक्षण और संरक्षण का प्रदर्शन करके आदिवासियों के बीच जागरूकता पैदा करते हैं। वे किचन गार्डन और नर्सरी में महत्वपूर्ण हर्बल पौधों के प्रचार को सुनिश्चित करने के लिए एक स्थायी छाप और अभियान बनाने के लिए ऑडियो विजुअल एड्स का उपयोग करते हैं। समावेशी विकास, महिला विकास से संबंधित गतिविधियां, महिला समूहों का गठन, महिलाओं का बचत समूह, स्वरोजगार का प्रशिक्षण, महिला सहकारी समिति, महिलाओं के लिए आय सर्जन, महिला रोजगार आदि। युवा विकास गतिविधियां, युवा समूहों का गठन। यह एक निर्विवाद तथ्य है कि भारत में आदिवासी विकास में गैर सरकारी संगठन सार्वभौमिक रूप से सार्वभौमिक तीसरी शक्ति के रूप में उभरे हैं, लेकिन उनमें तालमेल का अभाव है। गैर सरकारी संगठनों की विकासात्मक भूमिका को लोगों को एक बदलाव के लिए तैयार कर रही है, जो मूल रूप से एक वकालत की भूमिका है, अर्थात शिक्षा का विकास, आत्मनिर्भर विकास दर्शन को शामिल करना और सरकार के बारे में जनमत बनाना, नीतियों या सामाजिक मुद्दों, पर्यावरण समस्या के लिए विवेक, साक्षरता, स्वास्थ्य, परिवार नियोजन के लिए उपयुक्त तकनीक का उपयोग और गरीबों को मनोवैज्ञानिक निवास और मूल्यांककों के विरोध से उबरने के लिए सशक्त बनाना। धन्यवाद। जय हिंद, जय।